हेलो गाइज आपका घर पे छोटा सा बेवी है तो आपको उसके उपर अच्छे से नजर रखना चाहिए अगर आपका बेवी साथ आठ महीने के उपर हो गया है तो आपको बहुत ज्यादा ध्यान रखना चाहिए क्योंकि उस समय बेवी चलना स्टार्ट करता है जब बेवी चलना स्टार्ट करता है तब आपको पता होगा बेवी कितना गीरता है और जब बेवी गीरता है तब ज़्यादा इफेक्ट उसका लेक के उपर ही आता है इसलिए आपका बेवी के लिए मैं 5 popular knee safety pads के बारे में आपको बताऊंगा उसका यूज करने से आपका बेवी का knee के उपर कोई भी effect नहीं आएगा और मैं आपको जितने की सारा product के बारे में बताऊंगा उन सब का link description पे है नमबर वन पर सेलबर्टिक ब्रांड का बहुत ही आच्छा knee safety pad है और ये एक बहुत ही आच्छा elastic pad है इस बज़े से इसको पेहनने में आपका बेवी को बहुत comfortable लगेगा और इसको पेहनना बहुत ही आसान है और सबसे अच्छी बात इसको आप reuse कर सकते हो और नमबर टू पर मॉम केयर ब्रांड का एक colorful डिजन वाला knee safety pad है और ये भी एक अच्छा elastic knee pad है और इसमें round shape का rubber दिया गया है इस बज़े से आपका बेवी जब गिर जाता है तब कोई भी problem नहीं आता है और इसको भी आप indoor और outer के लिए यूज़ कर सकते हो नमबर थ्री पर नायरा smile brand का एक classic डिजन वाला knee pads है इसका नाम जैसा smiley है उस टाइप का इसके उपर smiley का डिजन किया गया है और ये बहुत ही soft है इसको आप wash करके reuse भी कर सकते हो नमबर फोर पर है fashion point knee pads ये आपको celvertick brand की तरह दिखाई देता है लेकिन इसमें एक खासियत है ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा हो जाता है क्यूंकि इसमें अच्छा elastic दिया गया है और ये बहुत ही छोटा दिखाई देता है लेकिन सबसे अच्छा है नमबर फाइप पर एक design वाला mom gear का knee city tires है इसमें छोटा छोटा काटून का art किया गया है और आपको तो पता है बेबी को काटून कितना पसंद है इस बज़े से ये knee parts बेबी को बहुत पसंद आता है और ये बहुती comfortable भी है और एक बात है आपको जितने भी सारा knee parts बताया है वो 105 माहिने की बच्चे से लेकर 2 साल का बच्चे को अच्छे से फीट हो जाएगा उनको पेहनने में कोई भी परिशानी नहीं आएगा इस बज़े से आप इसमें से कोई सबी एक खरीच सेकते हो अगर आप इस वीडियो का अच्छे से देख लिया है तो आपको कौन सा नीप्याड अच्छा लगा मुझे कमेंड करके जरूर बताना मुझे तो पता चलेगा आपको कौन सा नीप्याड पसंद आया है